नमस्कार, मैं हूं नंदिनी शुक्ला और आप देख रहे हैं news state उत्तर प्रदेश उत्तराखंड के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर news अपडेट। देश में एक बार फिर से दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। दुमका के जरवाडीह में पेट्रोल से जला दी गई 16 वर्षीय छात्रा अंकिता शनिवार देर रात जिंदगी की जंग हार गई। बीते चार दिन से रिम्स में जिंदगी के लिए जूझ रही अंकिता ने दम तोड़ दिया। अंकिता की मौत की सूचना जैसे ही दुमका पहुंची, लोग आक्रोशित हो उठे। घटना के विरोध में जगह-जगह प्रदर्शन होने लगे, रैलियां निकलने लगी, लोग दुकान बंद कराने लगे। इससे इलाके में तनाव है। एहतियातन पूरे शहर में पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। शहर में निषेधाज्ञा लागू है। बता दें कि बीते 23 अगस्त को एक तरफा प्यार में शाहरुख नाम के युवक ने खिड़की से पेट्रोल छिड़क कर अंकिता के शरीर में आग लगा दी। इससे वह करीब 90% से ज्यादा तक जल गई थी। बाद में गंभीर हालत में उसे रिम्स में भर्ती कराया गया था। यहां इलाज के दौरान शनिवार रात उसकी मौत हो गई। अंकिता की मौत के बाद बजरंग दल, विहिप और भाजपा महिला मोर्चा ने दुमका बंद कराया। आक्रोशित लोगों ने पूरे दिन दुमका में विरोध प्रदर्शन किया। लोगों की मांग थी कि फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई कराकर आरोपी को फांसी दी जाए। इधर दुमका एसपी रविवार शाम अंकिता के घर पहुंच गए। यहां उन्होंने परिजनों को आश्वासन दिया कि दोषी युवक को फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई करवाकर सजा दिलवाने का प्रयास किया जाएगा। बता दें कि हत्या आरोपी शाहरुख अभी दुमका जेल में है। अंकिता की मौत की सूचना के बाद दुमका शहर में उबाल है। तनाव को देखते हुए दुमका में पुलिस और प्रशासन ने फ्लैग मार्च निकाल दिया है। इतना ही नहीं, सभी चौक चौराहों पर पुलिस बल तैनात किया गया है। आक्रोश और हर जगह जगह हो रहे विरोध प्रदर्शन को देखते हुए सदर एसडीओ ने धारा 144 के तहत दुमका में निषेधाज्ञा लागू कर दी है। बता दें कि आरोपी शाहरुख ने कहीं से अंकिता का मोबाइल नंबर निकाल लिया था और वो उससे दोस्ती करने के लिए परेशान था, उससे दोस्ती करना चाहता था। अंकिता ने दोस्ती करने से मना कर दिया, जिसके बाद उसके साथ ये खौफनाक हादसा हुआ। अस्पताल में तड़पती हुई अंकिता के मुंह से आखिरी शब्द भी सिर्फ यही निकले थे कि जिस तरह से मेरी मौत हुई है उससे बदतर मौत भी इसी लड़के की होगी। बता दें कि बीते साल में देश में कई ऐसी घटनाएं आई हैं जिसने लोगों का दिल दहला कर रख दिया। एक तरफा प्यार में मासूम लड़कियां, मासूम रिश्ते मौत के घाट उतर गए। इससे पहले तिवारीपुर इलाके के मांजरिया गांव निवासी 15 वर्षीय नाबालिग छात्रा को उसी के गांव के पट्टीदारी के युवक ने मिट्टी का तेल डालकर जिंदा जला दिया था। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया था, लेकिन घटना में आरोपी युवक का दोनों हाथ भी जल गया था। वहीं उसके बाद बागपत नगर में यमुना रोड पर गुरुवार को छात्रा दीपा की हत्या अचानक ही नहीं की गई थी, बल्कि आरोपी रिंकू ने दो दिन पहले ही ये सब कुछ प्लान करके रखा था। परिजनों को शादी नहीं करने पर उसको मारने की धमकी दी थी, जिसके बाद सरेआम रिंकू ने बेरहमी से छात्रा को मार डाला था। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। हमारे YouTube channel news state Uttar Pradesh Uttarakhand पर तमाम विषयों पर वीडियोस हैं और भी लेटेस्ट जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट news nation TV dot com पर विजिट कर सकते हैं। जाते जाते हमारे वीडियोस को लाइक करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि हर न्यूज अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे।